हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी लोग? तो आज मैंने बनाया था chilli paneer. बहुत ही टेस्टी और यम्मी बना था। इतना टेस्टी बना था कि मैं इतना श्योरिटी के साथ बोल सकती हूँ कि आपने इतना टेस्टी पहले कभी नहीं खाया होगा। और इसे बनाना बहुत ही आसान है, बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने बनाया था और बहुत ही झटपट बनाया था, बिना किसी झंझट और परेशानी से। आप भी इसे घर में बहुत ही इजीली तरीके से बना सकते हो। आप ये सामान जो रहता है ऑल टाइम सबके घर में अवेलेबल रहता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि मैंने इसे कैसे बनाया था। तो मैंने यहाँ पर लिया था पनीर। पनीर मैंने यहाँ पर 400 ग्राम का पनीर लिया था। आप चाहो तो 200 ग्राम का भी ले सकते हो अपने अनुसार। उसके बाद मैंने यहाँ पर पैकेट को फाड़ दिया था। फाड़ने के बाद पनीर के अब मैं यहाँ पर पीसेस काट लूँगी। पीसेस भी आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप छोटा पीसेस रखोगे या बड़ा पीसेस रखोगे। जैसा कि मुझे जल्दी बनाना था तो मैंने थोड़ा बड़ा बड़ा पीसेस में काटा है। मैंने स्क्वायर पीसेस में काटा है, आप ट्रायंगल पीसेस में भी काट सकते हो। ये देखिए पीसेस मैंने बहुत ही मतलब थोड़ा बड़ा मोटा काटा है ताकि अच्छा लगेगा खाने में। इसके बाद मैं यहाँ पर क्या करूँगी, थोड़ा सा ब्लैक पेपर लूँगी अपने अनुसार, थोड़ा सा लिया है मैंने। और उसके बाद यहाँ पर मैं डालूँगी नमक। नमक डाल देने के बाद मैंने यहाँ पर कॉर्नफ्लोर लिया है और आप यहाँ पर थोड़ा सा मैदा भी ले सकते हैं कॉर्नफ्लोर के साथ, थोड़ा थोड़ा ही लेना है, ज़्यादा नहीं लेना है। और नमक, तो कॉर्नफ्लोर, मैदा और नमक और थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर, काली मिर्च पाउडर देकर हम धीमा धीमा हाथ में इससे सानेंगे। पहले इस तरीके से हम इसको थोड़ा सा पलट अलट के थोड़ा सा कर लेंगे, फिर हम पनीर को किनारे कर देंगे, क्योंकि पनीर को ज़्यादा हम पलटेंगे तो क्या होगा कि वो टूट जाएगा। तो उसके और जो पेस्ट अभी हमने बनाया है, ये जो पूरे मतलब मसाला का, जैसे लाल मिर्च, काली मिर्च, नमक देखकर, कॉर्नफ्लोर, मैदा देकर इसका हल्का सा पेस्ट बना लेंगे और धीमा धीमा हाथ से इसको अलट पलट करेंगे, ठीक है। इसको हम पाँच मिनट के लिए मैरिनेट करके रख दे रहे हैं ताकि अच्छे से नमक उमक सब एब्जॉर्ब हो जाए इसमें। अब लेंगे हम कढ़ाई। कढ़ाई में डाला है मैंने तेल। तेल को अच्छी तरीके से गर्म कर लेंगे, हॉट गर्म करना है। उसके बाद आंच को जो है लो फ्लेम में रख लेना है। अब हम एक एक पीस करके पनीर क्या करेंगे, गरम तेल में डालेंगे इस तरीके से। धीमा धीमा आंच में हमें इसे फ्राई करना है। और ध्यान रखिएगा जब आप इसे बनाएंगे तो कॉर्नफ्लोर और मैदा थोड़ा ही लीजिएगा, ज़्यादा नहीं लेंगे, बस इतना ही लीजिएगा ताकि वो अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए।
ये देखिए, तेल में हमें इस तरीके से डाल लेना है। अब हम आँच जोर कर लेंगे और अलट पलट के इस तरीके से हम सेक लेंगे ताकि अच्छी तरीके से लाल हो जाए और क्रिस्पी हो जाए। जैसे कि हमने यहाँ पर कॉर्नफ्लोर डाला था तो हमारा ये क्रिस्पी होगा। ये देखिए, इस तरीके से फ्राई हो जाएगा। उसके बाद हम लेंगे फिर से जो बचा हुआ पनीर था मैंने फिर से डाल दिया था, फिर से आँच जोर करके फिर धीमा कर दिया था। सारा पनीर मैंने यहाँ पर डाल दिया है। फिर अलट पलट करके हम सेक लेंगे। अगर वो चिपक भी जाए ना तो आप ऐसे कलछुल या पलटा की सहायता से ऐसे जब ब्रेक करेंगे तो ऑटोमेटिक ब्रेक हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं है। हाथ की सहायता से भी कर सकते हैं। ये देखिए, बनकर रेडी हो गया हमारा पकोड़ा पनीर का। उसके बाद हम वही कढ़ाई में क्या करेंगे, तेल को कम कर देंगे। तेल अब हम थोड़ा लेना है, इसमें ज़्यादा तेल नहीं लगता है, थोड़ा सा तेल लेना है। और यहाँ पर मैंने सारी सब्जियाँ काट ली हैं, जैसे कैप्सिकम, टमाटर, मिर्चा और प्याज और लहसुन की कली को छील लिया है। तो अभी तेल गरम हो चुका है, यहाँ पर मैंने कैप्सिकम डाल दिया है। आँच धीमा होना चाहिए, ज़ोर आँच में नहीं होगा, धीमा आँच में होना चाहिए। बस आधा मिनट के लिए हम कैप्सिकम को फ्राई करेंगे और तब तक हम क्या करेंगे, लहसुन की कली को जो मैंने छील लिया था उसको हम मसलदानी में अच्छी तरीके से हम कूट लेंगे। अभी हमें मसलदानी में कूट लेना है। तो अब अब हम कैप्सिकम के साथ यहाँ पर प्याज भी डाल दिए हैं और मैंने थोड़ा सा टमाटर लिया है और जो मैंने कूटा हुआ लहसुन था वो भी इसमें डाल दिया है। आप इसमें थोड़ा सा अदरक भी डाल सकते हो। डालकर अच्छी तरीके से फ्राई करना है, या मतलब इतना फ्राई करना है जो कि सब्जी और लहसुन का कच्चापन है वो दूर हो जाए। बस धीमा धीमा आंच में ही एक दो मिनट ही फ्राई करना है। चाइनीज़ खाना मतलब अच्छा बनने के लिए क्या होता है कि बस सब्जी का स्मेल चल जाना चाहिए। यहाँ पर मैंने डाला है विनीगर थोड़ा सा, दो चम्मच सोया सॉस डाला है मैंने दो चम्मच, ग्रीन चिल्ली सॉस डाला है एक चम्मच, टमाटो केचप डाला है मैंने थोड़ा सा तीन चम्मच। उसके बाद मैंने यहाँ पर डाला है हनी। हनी थोड़ा सा ज़्यादा डालेंगे अगर आपको मीठा पसंद है तो। उसके बाद मैंने यहाँ पर डाल दिया है पनीर के जो पकोड़े मैंने बनाए थे, तो कितना सुंदर लग रहा है ना देखने में। तो इसको डालकर हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। हनी आप अपने अनुसार डाल सकते हो, आप स्किप भी कर सकते हो, पर मुझे यहाँ पर हनी थोड़ा सा चाहिए था तो मैंने डाला है। अब मैंने थोड़ा सा यहाँ पर पानी भी डाल दिया है। पानी इसलिए डाला है कि जो जितना मसाला है और जितना सॉस है वो सब एक साथ एब्जॉर्ब हो जाए और अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए। और ध्यान रहना चाहिए कि आँच इसमें मैंने धीमा करके ही किया, मैंने कोई ज़ोर आँच में नहीं किया। थोड़ा सा मैंने काश्मीरी मिर्च कर डाल दे रही हूँ।
कलर्स के लिए। देखिए, बनकर रेडी हो गया हमारा यम्मी सा टेस्टी सा chilli paneer. अब हम इसे सर्व करेंगे एक प्लेट में। देखकर कितना सुंदर लग रहा है ना, और इसे बनाना भी बहुत आसान है। पाँच मिनट में ही आपका पकोड़ा बनकर रेडी हो जाता है और दस मिनट में आप अगर 10 से 15 मिनट में पूरा प्रोसेस आपका बनकर रेडी हो जाता है। और इतना टेस्टी और यम्मी बनता है ना, आपने ये मैं इतना श्योरिटी के साथ बोल दे रही हूँ, रेस्टोरेंट में भी नहीं खाया होगा। वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और आप लोग घर में ज़रूर ट्राई करिएगा, मुझे बनाइए बताइएगा कि ये कैसा बना।